दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे AVP Infracon Limited के आने वाले IPO पर। फ्रेंड्स, ये IPO आपको SME बोर्ड पर लिस्ट होता हुआ नजर आएगा। ये IPO आपको 13 मार्च को खुल रहा है। इस IPO से जुड़ी हुई कंप्लीट जानकारी प्राप्त करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि AVP Infracon का बिजनेस क्या है, कौन से बिजनेस मॉडल में कंपनी ऑपरेट करती है, IPO क्यों लाया गया है और इस पैसे का कंपनी क्या करने वाली है। कंप्लीट जानकारी प्राप्त करने के बाद ये जानने की कोशिश करेंगे कि इस IPO में आपको क्या करना चाहिए, अप्लाई करना चाहिए या छोड़ देना चाहिए। पूरी तरह से ये मेरी अपनी राय होगी, किसी भी तरह का कोई रिकमेंडेशन इसे लेने की कोशिश ना करें। जो भी एक्शन आपको लेना होगा अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ही समझ कर लेना चाहिए आपको। चलिए फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए और लाइक और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आइए इस कंपनी के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। AVP Infracon Limited जो है वो 2009 में इनकॉर्पोरेट हुई थी और ये कंपनी करती क्या है? Company construction of road project में काम करती है on the basis of bills of quantities. Bills of quantities एक मेथड होता है जिसके माध्यम से प्रोजेक्ट्स को उठाया जाता है और दूसरी तरफ इंजीनियरिंग प्रोक्योरमेंट एंड कंस्ट्रक्शन, जिसको कि शॉर्ट फॉर्म में आप लोग जानते हैं ईपीसी बोलते हैं, ईपीसी वाली कंपनी है ये और बिल्स बिल ऑफ क्वांटिटीज की कंपनी है जो कि रोड का प्रोजेक्ट उठाती है। यानी कि जो इसका सेक्टर हुआ वो हो गया इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर। इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में कंपनी काम करती है। कंपनी के जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट वर्क है उसके अंदर सिविल वर्क जैसे कि expressway, national highway, flyovers, bridges and viaducts, irrigation projects, urban development के सिविक एम्यूनिटीज में hospital, warehouse, hotels and other commercial and residential project भी कंपनी करती है। यानी कि केवल कंपनी कंस्ट्रक्शन ऑफ रोड जैसा कि कंपनी ने यहां का वो नहीं, इसके अलावा भी कंपनी हॉस्पिटल, वेयर हाउस, होटल और अदर कमर्शियल रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट को भी बनाती है। The company bids for construction of road, bridge, irrigation and canal project, यानी इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर के जो बड़े-बड़े टाइम ड्यूरेशन वाले प्रोजेक्ट होते हैं वो भी कंपनी करती है। फ्लाईओवर्स, इंडस्ट्रियल एरिया को डेवलप करने वाले जो प्रोडक्ट होते हैं। और ये कंपनी का जो कार्य क्षेत्र है वो मुख्य रूप से तमिलनाडु जो राज्य है भारत का, वहां पर कंपनी ये काम करती है। जनवरी 2024 के हिसाब से जो कंपनी का डेटा है, कंपनी ने अब तक 40 प्रोजेक्ट्स कंप्लीट किए हैं जिसकी कीमत जो है वो 31,321 लाख रुपए है और कंपनी के अंदर इस समय 100 से ज्यादा कर्मचारी काम कर रहे हैं। तो कुल मिलाकर के फ्रेंड्स आपने देखा कि कंपनी जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर के अंदर काम करने वाली कंपनी है कि जो कि मुख्य रूप से रोड कंस्ट्रक्शन के काम में लगी हुई है। कंपनी के द्वारा प्रदान किए गए फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अनुसार कंपनी का जो 2023 का जो एसेट्स है वो है 14,670 लाख रुपए और 31 अक्टूबर 2023 तक सत्रह हजार दो सौ बत्तीस लाख रुपए। रेवेन्यू की बात करें तो 11,550 लाख और उसके बाद अभी 31 अक्टूबर तक 7,411 लाख। तो आप ये देख सकते हैं कि आपके पास जो फिगर है वो तीन साल के नहीं है और उसके आधार पे ही आपको यहाँ अपनी राय बनानी होगी। 1205 लाख रुपए का रेवेन्यू यहाँ पर है एक साल का और अक्टूबर तक का जो रेवेन्यू है वो है 855 लाख रुपए का। रिजर्व्स की बात करें, नेटवर्थ की बात करें 3405 लाख और उसके पहले के साल में था पाँच दो हज़ार पाँच सौ उनचास लाख। रिजर्व्स कंपनी के पास वर्तमान में 1605 लाख रुपए और दो हज़ार उनहत्तर आपके पास था 31 मार्च 2023 तक। 2023 में कंपनी की टोटल बोरोइंग थी छह हज़ार सात सौ उनतीस लाख और अभी फिलहाल अक्टूबर 2023 तक है सात हज़ार सात सौ इक्यानवे लाख रुपए। अब फ्रेंड्स कुछ इंपॉर्टेंट इंडिकेटर देखिए। आरओई कंपनी का 25% है जो कि एक अच्छा साइन है। ROCE 22.63%, debt equity ratio 1.96 ज्यादा रहेगा। इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी है, इसमें कोई दिक्कत नहीं यहां पे आनी चाहिए। रिटर्न ऑन नेटवर्थ 25% और प्राइस टू बुक 3.96%। लास्ट फिस्कल का जो ईपीएस है वो है 4.15। फ्रेंड्स कंपनी द्वारा रिपोर्टेड जो पैट मार्जिन है वो है 3.89% 2020-21 और 2021-22 में 6.24, 2022-23 में 10.76% और 2023-24 के वर्तमान एच वन का 11.91%। तो आपको पैट मार्जिन में लगातार सुधार कंपनी के अंदर दिखाई दे रहा है। एफ वाई ट्वेंटी फोर के एनुअलाइज्ड अर्निंग के आधार पे जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो दिया गया है वो है पी वैल्यूएशन यानी कि 12.61%। फिलहाल फ्रेंड्स जो कॉम्पिटिटर्स की बात अगर की जाए तो वो है उदय शिव कुमार इंफ्रा लिमिटेड 4.37 ईपीएस है और आपको ये ट्रेड होता हुआ 13.75 के मल्टीपल पर नजर आ रहा है। दूसरी तरफ रचना इंफ्रास्ट्रक्चर 1.22 का यहाँ ईपीएस है और 56 यहाँ पर पीई है, काफी महंगी कंपनी है। और एक और कंपनी जो कि बड़ी है उसको इन्होंने अपना कॉम्पिटिटर घोषित किया है एचजी इंफ्रा 75 का यहाँ पर ईपीएस है, जिसके लिए बाजार 11.9, ये थोड़ा रीजनेबल यहाँ वैल्यूएशन यहाँ आपको दिख रहा है। अब फ्रेंड्स जो आईपीओ से पैसा प्राप्त होगा उससे कंपनी कैपिटल इक्विपमेंट खरीदने की कोशिश करेगी और उसके बाद वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट के लिए, जनरल कॉर्पोरेट पर्पस के लिए और इस इशू के एक्सपेंस को मीट आउट किया जाएगा। तो कुल मिलाकर के कंपनी अपने ही काम के लिए इस पैसे का प्रयोग करेगी। इशू जो है वो दस रुपए के फेस वैल्यू पर आया है और प्राइस बैंड 71 टू 75 रुपीस है। 1600 शेयरों का एक लॉट है और टोटल इशू साइज कंपनी को ने यहां रखा है 52.34 करोड़ का, बावन करोड़ चौंतीस लाख रुपए और ये पूरा का पूरा इशू जो है वो फ्रेश इशू है। इसके अतिरिक्त फ्रेंड्स ये जो इशू है, ये जो आईपीओ है वो एनएसई एसएमई पर बाद में जाके लिस्ट होगा। क्यूआईबी कैटेगरी की बात करें तो उनके लिए यहां पर 50% रिजर्वेशन है। रिटेल कैटेगरी की बात करें तो उनके लिए 35% रिजर्व्ड है और एनआईआई एचएनआई में 15% रिजर्व्ड है। आईपीओ फ्रेंड्स 13 मार्च को खुलेगा और 15 मार्च को बंद होगा।
बेसिस ऑफ अलॉटमेंट 18 मार्च को फाइनल होगा और इनिशिएशन रिफंड अगर आपको शेयर नहीं मिलता है तो 19 मार्च को होगा और अगर आपको शेयर मिल जाता है तो 19 मार्च 2024 को ये आपके डीमैट अकाउंट में क्रेडिट होगा। और IPO की listing एक और company SME बोर्ड पर लिस्ट होते हुए आपको 20 मार्च को बाजार में नजर आएगी। एक लॉट 1600 शेयरों का होगा, एक लाख बीस हजार रुपए जिसके लिए अप्लाई करना होगा। रिटेल में मैक्सिमम भी एक लॉट ही आप अप्लाई कर सकते हैं। एचएनआई में दो लॉट मिनिमम 3200 शेयरों के लिए दो लाख चालीस हजार रुपए आपको लगाने होंगे। AVP Infracon, AVP Infracon इस कंपनी का 12 मार्च को पचहत्तर रुपए का देखिए इसका हाई प्राइस बैंड है, 30 रुपए इसकी gmp चल रही है, 105 रुपए के आसपास ये बाजार में लिस्ट होने की इसकी संभावना है, यानी कि 40% का यहां पर आपको अप साइड मिल सकता है। तो फ्रेंड्स कुल मिलाकर के अगर आप देखें तो ये कंपनी काम कहां कर रही है, ये कंपनी है एक इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में काम करने वाली कंपनी। इस समय आप देख सकते हैं कि जो गवर्नमेंट है उसका सबसे ज्यादा फोकस है कि रोड का इंफ्रास्ट्रक्चर भारत में तेजी से विकसित हो, तो उस पर फोकस है और उसकी, उसके, उसको ध्यान में रखते हुए ये कंपनी एक एडवांटेज पोजीशन में रह सकती है। तो इंफ्रास्ट्रक्चर काफी दिनों से एक खराब पोजीशन में था, अब वो काफी हद तक उभर रहा है, तो उसमें एक पॉजिटिव चीज है। सेक्टर यहां पर अच्छा है। अब नेगेटिव की बात करें तो सेक्टर में जो प्रोजेक्ट्स होते हैं वो सरकार द्वारा प्रदान किए जाते हैं, क्योंकि रोड वगैरह का जो रेगुलेशन है वो, वो गवर्नमेंट सेक्टर के अधीन आता है। तो प्रोजेक्ट मिलना और उसको एग्जीक्यूट करना समय पर, वो आपको बताता है कि आपकी रेवेन्यू क्या होगी। देखिए एक होता है ऑर्डर का मिलना और दूसरा होता है प्रोजेक्ट के मिलने के बाद जो है उसको एग्जीक्यूट करना, तब जाकर के आपकी रेवेन्यू आपकी बुक में आती है। अब मार्केट क्या करता है, किसी कंपनी को ऑर्डर मिलता है तो उसको बड़ा अच्छा उसको रिस्पांस आता है, लेकिन देखिए ऑर्डर से ही नहीं होता, ऑर्डर के बाद आपकी, आपका जो उसका सेल्स है यानी कि कंप्लीट करना ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। और इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनियों के अंदर एक सबसे बड़ी समस्या होती है कि आप समय पे डिलीवर कर पाते हैं या नहीं। दूसरी तरफ तमाम तरह का रेगुलेशन होता है, पॉलिटिकल जो एक एंगल होता है, वो सारी चीज़ें होती हैं जो कि प्रोजेक्ट को डिले करती हैं और इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनियों की वायबिलिटी को यहाँ प्रभावित करती हैं। तो ये एक नेगेटिव पक्ष होता है इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनियों के लिए। तो इस सेक्टर में काम करने वाली कंपनियों का एक सबसे बड़ा जो है वो रिस्क फैक्टर यहाँ पर होता है। तो फ्रेंड्स कंपनी के वैल्यूएशन की बात की जाए तो कंपनी जो है वो फेयरली वैल्यूड है। यहाँ पर कंपनी ने नहीं बहुत ज़्यादा प्राइस करने की कोशिश की है और नहीं बहुत सस्ता ही यहाँ पर IPO लाने की कोशिश की है। तो एक फेयरली जो वैल्यू है यहाँ पर आपको पी वैल्यू और प्राइस टू बुक वैल्यू के आधार पे मैं यहाँ पे कह रहा हूँ कि एक फेयरली वैल्यूड एक IPO SME IPO पर आपको आता हुआ नजर आ रहा है। तो क्या फ्रेंड्स आपको यहाँ listing गेन होने की संभावना नजर आ रही है? फिलहाल यहाँ क्योंकि ये सेक्टर इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर है तो यहाँ पे थोड़ी सी जो है एक हिचकिचाहट जो है निवेशकों के मन में रहती है, जो कि आप यहाँ पर gmp के ट्रेंड में भी देख सकते हैं कि फिलहाल अभी केवल 40% का अपसाइड यहाँ पे gmp में दिख रहा है। तो मुझे लगता है कि यहाँ पे एक छोटा listing गेन हो सकता है, तो उसके लिए आपको यहाँ पर तैयार रहना चाहिए। और अगर बात करें लॉन्ग टर्म के लिए, तो क्या आपको लॉन्ग टर्म के लिए इस तरह की कंपनियों में आपको सोचना चाहिए? देखिए एसएमई, पहली बात तो ये आईपीओ एक SME IPO है, तो अपने आप में ही एक रिस्की जो प्रोफाइल है वहां आपकी बन जाती है। लेकिन अगर इस तरह की कंपनियां लॉन्ग टर्म में सर्वाइव करने में सफल हो जाती हैं तो यही कंपनी बाद में चल के अच्छा रिटर्न अपने निवेशकों को दे सकती है। लेकिन जहां तक कि मैंने कहा, ये बी टू बी सेगमेंट में कंपनी काम कर रही है और ऊपर से रेगुलेशन वाले सेक्टर में काम कर रही है, तो लॉन्ग टर्म में बहुत ज़्यादा उम्मीद करने की जरूरत नहीं है। फ्रेंड्स, जिस तरह से टेक्नोलॉजी कंपनियां काम करती हैं, जिस तरह से कंज्यूमर कंपनियां काम करती हैं और जिस तरह से आपको फाइनेंशियल सर्विसेज के तरह के कंपनियों में रिटर्न मिलता है, उस तरह का रिटर्न यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनियों में मिलने की संभावना उतनी नहीं होती है। मिल जाएंगे रिटर्न, लेकिन उतने नहीं मिलेंगे। तो कुल मिलाकर के बहुत ज़्यादा रिस्क लेने वाले जो निवेशक हैं वो यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिए इस तरह की इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड कंपनियों के बारे में सोच सकते हैं। अदरवाइज अगर आपको छोटा लिस्टिंग के, के बारे में अगर आप सोच रहे हैं तो यहाँ पर आप उसके बारे में अपनी राय बना सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो में व्यक्त किए गया जो भी मेरा ओपिनियन है वो मेरा अपना ओपिनियन है। किसी भी तरह का ये सेल परचेज इन्वेस्टमेंट का किसी भी तरह का यहाँ पर ओपिनियन नहीं है। किसी एक्शन लेने के पहले अपने financial advisor से फ्रेंड्स से संपर्क करें और उसके बाद ही कोई एक्शन लेने की कोशिश करिएगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। Thank you so much.